सर्वे भवन्तु सुखिनः। तोड़ दो मन में बसी सब श्रृंखलाएँ। भाग सात। जो गुरु उपदेश के अनुरूप हो ग्रहण करें। अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय, प्राणिधान यानी समर्पण भाव से निष्काम सत्कर्म करना। यह उज्ज्वल पक्ष है जो निर्विकारी बना देते हैं, निविर्षयी बना देते हैं, निष्पाप बना देते हैं, निर्मोही बना देते हैं, निर्बेर बना देते हैं, असत्य से सत्य में ले जाते हैं, अंधकार से प्रकाश में ले जाते हैं, मृत्यु से अमरता की ओर ले जाते हैं, मृत्युजय बना देते हैं, जन्म मरण के चक्र के बंधन से मुक्त करवा देते हैं। अंधकार में पक्ष, हिंसा, असत्य, चोरी का भाव, व्‍यभिचार, परिग्रह, मन की तामसिक अशुद्ध अवस्था, असंतोष, कर्तव्य पलायन, नैतिक पतन करने वाले ग्रंथों का अध्ययन अथवा कुविचारों का श्रवण, अश्लील दृश्यों का दर्शन, अहंकार के मद में कटु वचन, दुष्कर्म, यह सभी बंधन का कारण बन जाते हैं। इनके कारण ही काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, राग द्वेष के संस्कार बनते हैं और कामनाओं, वासनाओं का अथाह भंडार चित्त में संग्रहित हो जाता है और इसलिए मनुष्य विषय विकार व पाप, राग द्वेष से ग्रसित हो जाता है, जो कि बंधन प्रगाढ़ कर देते हैं। महान आत्माओं ने बार बार यही संदेश दिया है कि पाश से मुक्त हो जाएं। जानवर, कीट, पतंग आदि बंधन से मुक्त नहीं हो सकते, इसीलिए उन्हें पशु पक्षी कहा जाता है, यानी कि जो इंद्रियों के पाश बंधन में है। पशु पक्षी पाश से मुक्त नहीं हो सकता, लेकिन यदि मनुष्य चाहे तो पाश से मुक्त हो सकते हैं। तो महान आत्माएँ अवतरित होती है मनुष्यों को जन्म मरण के चक्र से छुड़ाने की युक्ति बताने के लिए। यह महान आत्माएँ चाहे आज इस संसार में नहीं हो, लेकिन उनके अनमोल वचनों का उपयोग आज भी सत्संगों में, प्रवचनों में किया जाता है। इसीलिए इनकी वाणी आज भी विद्यमान है, जो इनके आज भी अदृश्य रूप से विद्यमान होने की अनुभूति करवाती है। तो महान आत्माएँ ऐसा सूर्य थी जो कभी अस्त नहीं होता और सबको ज्ञान के माध्यम से ऐसा ही कभी अस्त नहीं होने वाला सूर्य बनाने के लिए पूर्व में भी प्रयासरत थी, वर्तमान में भी प्रयासरत हैं और भविष्य में भी प्रयासरत रहेंगी, यानी कि मृत्युजय बनाने के लिए। इसीलिए इसमें कहा है कि अटल अस्ताचल तुम्हें जाने ना दूँगा, आसन उदयाचल सजाने आ रहा हूँ। हर निष्काम महान आत्मा का यही उद्देश्य होता है। ऐसी महान आत्माओं के संपर्क से पूर्व अथवा सत्य ज्ञान से संपर्क से पूर्व मनुष्य कल्पना में उठते रहते हैं, साधना को निरर्थक समझते हैं।
सांसारिक पदार्थों की चाह में धन संपत्ति का भंडार भरने की उड़ान थमने का नाम नहीं लेती, लेकिन महान आत्माओं के ज्ञान के कारण जो समझ जाता है उसकी उड़ान का रुख सही दिशा में होने लग जाता है। यानी कि सांसारिक पदार्थों, शक्लों का स्थान अदृश्य तत्व ले लेता है अथवा परमानंद रूपी लक्ष्य ले लेता है। लगातार आठ।